दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rohit Goswami law classes में। आज हम आपको कराने वाले हैं LLB second year, sem है हमारा थर्ड, एक्ट है Law of Property, जिसे हम शॉर्ट में TPA भी कहते हैं। कोड है हमारा 3004, क्वेश्चन नंबर है हमारा 8, जो है विनिमय। अब से पहले आपके सात क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, आप प्लेलिस्ट पे जाकर चेक कर सकते हो। प्लेलिस्ट में मैंने आपके Law of Property के संपत्ति अंतरण अधिनियम के सारे क्वेश्चन अब से पहले जो सात हैं करा दिए हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए और आपके लॉ के पर्पज से, ठीक है, तो आप उन्हें जाकर देख लीजिएगा। जैसा कि हम प्रत्येक वीडियो में आपको बताते हैं, इसमें भी आपको बताने वाले हैं। क्वेश्चन को करने से पहले विनिमय होता क्या है, पहले विनिमय को अच्छे से समझ लेते हैं। अगर अभी आप तक विनिमय, अब चलते हैं समझते हैं विनिमय को। उससे पहले एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो, कमेंट करो, अपने दोस्तों में शेयर भी करो, ठीक है। विनिमय समझते हैं, जैसे ए है और बी है। ए ने एक के पास कोई समझो एक भूमि का टुकड़ा है, ठीक है, भूमि है, और बी के पास भी क्या है, कोई भूमि है, ठीक है। ए ने ये भूमि बी को दी, ठीक है, और बी ने क्या करी, इसको क्या करा, खरीद लिया। अब जो है बिन ए भी क्या सोचेगा, भाई मैंने अपनी भूमि दी है तो भाई मुझे भी तो बदले में कुछ मिलना चाहिए। लेकिन इसकी जो कीमत है ये कितनी है, 200 रुपये है, और इसकी कीमत है 100 रुपये, ठीक है। ए ने 200 रुपये की भूमि बी को दे दी। अब बी, ए से बी ने बोला कि भाई मुझे भी तो कुछ दो, तो बी ने बोला कि आप एक काम करो, ये मेरी जो है भूमि ले लो 100 रुपये की, और 100 रुपये आप क्या ले लो मेरे से नगद। तो भाई इसके पास भी 200 आ गए, इसके पास भी 200 आ गए। इन्होंने क्या करी है आपस में अदला बदली। हो सकता है ये किसी अन्य शहर में रह रहा हो, ये कहीं अन्य रह रहा हो, इन्होंने आपस में कोई विनिमय करा हो, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो। वो इसकी संपत्ति लेना चाहता है और वो इसकी संपत्ति, इसको कहते हैं विनिमय। एक चीज और बता देता हूं आपको कुछ मोटे से तौर पर, अगर जो विनिमय होगा या तो चल संपत्ति से चल संपत्ति का होगा या फिर अचल संपत्ति से अचल संपत्ति का होगा। अगर चल संपत्ति का विनिमय हुआ है तो दूसरा पक्ष भी चल संपत्ति ही देगा, अगर अचल संपत्ति का विनिमय हुआ है तो दूसरा पक्ष भी क्या देगा, अचल संपत्ति ही देगा।
विनिमय का जो अर्थ है यही है, अदला बदली करना या एक वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु को प्राप्त करना, उसे कहते हैं विनिमय। अब इसको अच्छे से अपने क्वेश्चन को आराम से देखेंगे और आगे चलेंगे। देख, विनिमय की परिभाषा दीजिए तथा उसके आवश्यक तत्व बताइए। बिक्री तथा विनिमय में अंतर कीजिए। क्या विभाजन विनिमय होता है? यहाँ पे पूछा गया है क्या विभाजन यानी अलग अलग बांट देना क्या विनिमय होता है, उस चीज को भी आगे देखेंगे। अब देखते हैं अपने आंसर को। विनिमय की परिभाषा, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा 118 के अनुसार। देखो, जैसा कि मैं प्रत्येक वीडियो में प्रत्येक क्वेश्चन में आपको बताता हूं, इस बार फिर बता रहा हूं, जब हम एग्जाम में अपने आंसर को लिखेंगे वहां पर हमारा सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे सेक्शन ही रहेंगे। अगर आपने सेक्शन अच्छे से डाल दिए तो आपको बहुत अच्छे नंबर मिलने वाले हैं। चलते हैं आगे। जब दो व्यक्ति एक वस्तु का स्वामित्व किसी अन्य वस्तु के स्वामित्व यानी अधिकार के लिए परस्पर बदलते हैं या देते हैं, जिन दोनों वस्तुओं में कोई भी धन नहीं है या दोनों वस्तुएं केवल धन है, तब वह संव्यवहार विनिमय कहलाएगा। यहां पे क्या बोला गया है, या तो दोनों वस्तु कैसी हो, बदले की होनी चाहिए, वस्तु होनी चाहिए, या कैसी होनी चाहिए, धन होना चाहिए। अगर आपने धन दिया है तो आपको धन मिलेगा, अगर आपने वस्तु दी है तो आपको बदले में वस्तु मिलेगी, अगर आपने चल संपत्ति दी है तो आपको भी चल संपत्ति मिलेगी, आपने अचल संपत्ति दी है तो आपको अचल संपत्ति मिलेगी। या कुछ कंडीशन इनसे भिन्न हो सकती हैं, जैसे कि समझो ए और बी दो पक्ष हैं। ए के पास पांच सौ रुपए की कोई संपत्ति है, ये क्या है, भूमि है, और ये किसके पास गई, बी के पास, ठीक है। लेकिन बी को देने के लिए, सॉरी बी जो देगा अपनी जो भूमि है वो तीन सौ रुपए की है मात्र, क्या है, तीन सौ रुपए की है। अब ये कहेगा कि मेरे पास तो पांच सौ रुपए की संपत्ति आई है, भूमि आई है, और मेरी भूमि है तीन सौ रुपए की, अब क्या करूं, तो ये तीन सौ रुपए की तो भूमि दे देगा ए को, और प्लस दो सौ रुपए क्या क्या करेगा, नगद दे देगा दो सौ रुपए। इस प्रकार से भी क्या होगा, विनिमय हो जाएगा, ठीक है। अब समझते हैं आगे।
विनिमय को पूरा करने के लिए संपत्ति का अंतरण यानी देना केवल उसी प्रकार किया जा सकता है जैसा कि संपत्ति के विक्रय द्वारा अंतरण के लिए निर्धारित है, यानी उन्हीं उसी प्रकार से किया जाएगा जिस प्रकार से कोई वस्तु बेची जाती है, यानी पंजीकरण करा के या लिखित दस्तावेजों द्वारा उस प्रकार ही दी जाएगी। ये नहीं है कि मैंने उन दोनों ने आपस में डिस्कशन कर लिया, आप मेरी ले लो मैं तुम्हारी ले, संपत्ति ले रहा हूं, ऐसे नहीं। दोनों क्या करेंगे, लिखित दस्तावेजों के द्वारा अपना कार्य करेंगे। समझते हैं, ए अपना मकान बी को अपने खेत के बदले में अंतरित करता है। ए ने अपना मकान बी को दिया, वो बी को दिया और अपने खेत के बदले में अंतरित करता है। यह विनिमय का संव्यवहार है। मकान किसके बदले में दिया था? अपने खेत के बदले में। भाई दोनों कैसी हो गई, खेत और मकान कैसे हैं, अचल हैं, तो ये क्या हो जाएगा, संव्यवहार हो जाएगा। किसका? विनिमय का। आगे आते हैं, ए बी को दो हजार रुपए की कीमत के मकान को अंतरित करता है। बे ए को, देखो बे ए ने जो है बे को क्या दिया, दो हजार रुपए की कीमत का क्या दिया, मकान दिया। और बे ए को एक हजार रुपए की कीमत का एक खेत और एक हजार रुपए नगद देता है, जैसा कि अभी हमने एग्जाम्पल में बताया था, सेम टू सेम वही चीज है। ये पांच सौ रुपए की कीमत का बी के पास चला गया, लेकिन बी के पास क्या है, भूमि तीन सौ रुपए की है और दो सौ रुपए क्या दिए हैं, नगद। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कर दिया है, ये है दो हजार रुपए की, यहाँ पे दो हजार रुपए की थी और उसकी संपत्ति थी एक हजार रुपए की यहाँ पे, और यहाँ पे उसने क्या दे दिया, एक हजार रुपए नगद दे दिए हैं। बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही है। कीमत का बे ए को एक हजार रुपए की कीमत का एक खेत और एक हजार रुपए नगद देता है। यह संव्यवहार विनिमय की विनिमय ही कहलाएगा, क्योंकि एक हजार रुपए जो नगद दिए हैं वो विनिमय की संपत्ति की कीमत के बराबर करने के लिए दिए हैं, तब भी ये क्या होगा, अचल संपत्ति का ही विनिमय माना जाएगा। ठीक है, हालांकि कुछ पैसे कम थे इस वाले पक्ष के पास, लेकिन इसने कुछ पैसे क्या दिए, नगद दिए, तो ये भी क्या होगा, अचल संपत्ति का ही विनिमय होगा। दोनों ने क्या है, अचल संपत्ति का विनिमय किया है। आगे समझते हैं। एग्जाम हमारा है एक केस, रणधीर बनाम रणधीर 1937। जब हम अपना एग्जाम में आंसर लिखते हैं तो वहां पर हमारे केस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो हमें केसेस भी लिखने हैं।
इसमें कहा गया कि जहां कोई स्वामी अपनी संपत्ति का स्वामित्व दूसरे को आंशिक रूप से संपत्ति के बदले और आंशिक रूप से धन के बदले अंतरण करे, वहां भी संव्यवहार विनिमय ही कहलाएगा। यानी कि कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को संपत्ति का आंशिक यानी कुछ भाग अंतरण करता है और बदले में उससे पैसे ले लेता है, धन ले लेता है, तो उसको भी क्या कहा जाएगा? आंशिक रूप से विनिमय ही, विनिमय का संव्यवहार कहा जाएगा। विनिमय के संव्यवहार की निम्नलिखित विशेषता है। विनिमय की कुछ विशेषताओं का वर्णन कीजिए। इस प्रकार से भी आपका कुछ क्वेश्चन आ सकता है पांच या दस नंबर में, तो उनको देखते हैं। नंबर वन, जब दो व्यक्ति परस्पर स्वामित्व के लिए स्वामित्व का अंतरण करते हैं, ऐसा अंतरण विनिमय कहलाता है। जब दो पक्ष, देखो विनिमय के लिए क्या पक्ष होने चाहिए? दो पक्ष होने चाहिए, ए पक्ष, एक पक्ष और दूसरा पक्ष। दो पक्ष होंगे तभी क्या होगा आपस में, भाई संविदा कॉन्ट्रैक्ट होगा। क्या होगी? संविदा होगी, और संविदा होने के बाद क्या होगा? विनिमय होगी। सही है, तभी एक दूसरे को क्या करेंगे? अंतरण कर सकते हैं। ए अपने मकान की स्वाम ए अपने मकान का स्वामित्व यानी अधिकार ब को, और उसके बदले में ब अपने खेत का स्वामित्व ए को अंतरित करे तो यह संव्यवहार विनिमय कहलाएगा। ए ने ब को क्या दिया? खेत। ए ने बोल ए रहा हूं और लिख ए रहा हूं, मेरा भी क्या है कहना। ए ने ब को दिया खेत और ब ने ए को दिया मकान। दोनों ही अचल हैं, लेकिन ये क्या है? विनिमय है। ठीक है, तीसरा पॉइंट देखते हैं। दूसरा, जब किसी वस्तु का स्वामित्व संपत्ति और अंशतः धन के लिए अंतरण करते हैं तो भी संव्यवहार विनिमय कहलाएगा। देखो जैसा कि मैंने बताया था इस वाले में 2000 की वस्तु थी, 1000 की भूमि दे दी और एक सॉरी एक दो हजार की भूमि थी जो बी के पास गई और बी ने 1000 की भूमि और 1000 नगद दे दिए। उसी प्रकार से यहां पे कहा है भूमि और धन देना भी क्या है? विनिमय ही कहलाएगा। ए ने ब को 1000 रुपए के मूल्य के मकान का अंतरण किया, ब ने 1000 रुपए के मूल्य का खेत और 500 रुपये नगद दिया, तो अंतरण विनिमय कहलाएगा। यहां पे जो ये 1000 है, यहां पे आप इसे क्या करोगे? 1500 कर लोगे। ठीक है, ये पंद्रह सौ करना है आपको। एक हजार के मूल्य का खेत और पांच सौ रुपये नगद दिया तो अंतरण विनिमय कहलाएगा। यहाँ पे गलती से एक हजार हो गया था। जिन बच्चों ने नोट्स परचेज किए हैं वो भी अपनी मिस्टेक को सही कर लेना। मैंने पहले ही बोला था अगर कहीं से कोई डाउट है या कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप वीडियो से देख सकते हो, ठीक है। तीसरा, जब दो पक्षों द्वारा किसी रूप में धन के बदले धन का अंतरण जाता है तो भी समव्यवहार विनिमय कहलाता है। धन के बदले में धन देना यानी वो चल संपत्ति है, मैंने यहाँ पे बताया था अंतरण कैसा होगा, धन का अंतरण धन से, वस्तु का अंतरण वस्तु से, चल का अंतर चल संपत्ति से और अचल संपत्ति का अंतर अंतरण अचल संपत्ति से होगा, ठीक है। अंतरण कैसा होगा, सेम होगा। तो यहां पे क्या हो रहा है, धन का अंतरण हो रहा है। जब दो पक्षों द्वारा किसी रूप में, किसी रूप में भी हो सकता है, अब ये नहीं है कि नोटों को गिन के दिया जाएगा, हो सकता है किसी व्यक्ति ने वहां पे मजदूरी की हो, अब उसके पास उस मजदूरी के बदले में इस तरह का अंतरण हो रहा हो, विनिमय हो रहा हो, या किसी की ब्याज बन रही हो उसके पास इतनी, और भी कोई कारण हो सकता है। तो यहाँ पे बोला है दोनों पक्षों द्वारा किसी रूप में धन के बदले धन का अंतरण जाता है तो भी समव्यवहार विनिमय कहलाता है। किंतु यदि किसी खेत के बदले में केवल सौ रुपये का भुगतान किया जाए तो समव्यवहार विनिमय ना होकर बिक्री होगा। यहां पे कहने का मतलब है सौ रुपये से मतलब नहीं है, अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को कोई संपत्ति दे, अचल संपत्ति देता है और अचल संपत्ति के बदले दूसरा पक्ष सिर्फ पैसे ही पैसे ही देता है, संपत्ति नहीं दे रहा है, सॉरी अचल संपत्ति नहीं दे रहा है, सिर्फ क्या दे रहा है, चल संपत्ति। ए ने दिया खेत किसको, बी को, और बी सिर्फ क्या दे रहा है ए को, पैसे। तो यहां पे तो गई अचल संपत्ति और यहां पे आई चल संपत्ति। तो इस परिस्थितियों में क्या होगा, ये क्या कहलाएगा, बिक्री। हां, ये बिक्री कब नहीं कहलाता, बी जो है कुछ कीमत की अचल संपत्ति दे देता और कुछ कीमत जो बाकी बचती है उसकी क्या कर देता, नगद पैसे दे देता, तो ये क्या हो जाता, विनिमय। लेकिन खेत के बदले में सिर्फ डायरेक्ट चल संपत्ति यानी पैसा दिया जा रहा है तो वो क्या होगा, बिक्री होगी। नंबर पॉइंट चार, विनिमय के लिए यह भी आवश्यक है कि अंतरित की गई वस्तुएं एक ही एक समान हो, अर्थात दोनों संपत्तियां या तो पूर्ण रूप से चल या अचल होनी चाहिए। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं, धन का अंतरण धन से, वस्तु का वस्तु से, चल का चल से, अचल का अचल से अंतरण होगा। हाँ, ये हो सकता है कुछ मात्रा में, जैसे यहां पे खेत दिया, खेत के बदले में खेत मिला और कुछ क्या मिल गया, नगद मिल गया, तो उसको क्या होगा, ऊपर नीचे चल जाएगा, लेकिन कहलाए क्या जाएगा, समान विनिमय। ठीक है। सेक्शन 118 के अनुसार एक वैध विनिमय के आवश्यक तत्व निम्नलिखित हैं। सबसे पहले एक पक्ष का नंबर वन क्या है, पक्ष का दान, बिक्री आदि संविदा की तरह विनिमय संविदा में भी दो पक्षों का होना आवश्यक है। देखो संविदा, हमारा एक्ट क्या है, Law of Property, लेकिन इसके अंदर क्या आ रहा है हमारा कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, यानी कि संविदा, संविदा को बोलते हैं हम करार। जिस प्रकार दान के लिए दो व्यक्ति होने चाहिए, दो पक्ष होने चाहिए, बिक्री के लिए दो पक्ष होने चाहिए, उसी प्रकार से विनिमय के लिए भी क्या पक्ष होने चाहिए, दो पक्ष होने चाहिए। जिस प्रकार हम केस करते हैं, केस के लिए क्या क्या पक्ष होने चाहिए, दो पक्ष होने चाहिए, उसी प्रकार विनिमय के लिए भी क्या होने चाहिए, दो पक्ष होने चाहिए, एक खरीदने वाला और एक बेचने वाला। ठीक है, दान में भी जैसे दो पक्ष होते हैं, भाई कोई व्यक्ति स्वयं को थोड़ी दान करेगा, वो तो दूसरी कंडीशन आ जाती है। ठीक है, तो बिक्री के लिए भी दो व्यक्ति होने चाहिए, खरीदने वाला और बेचने वाला। विनिमय में एक वस्तु का प्राप्त करने वाला और वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु देने वाला। और साथ ही पक्षों का सक्षम और स्वैच्छिक होना आवश्यक है। यानी जो पक्षकार होंगे, जैसे कि प्रत्येक संविदा के लिए होता है, लॉ में प्रत्येक जगह बताया जाता है कि ऐसी संविदा वो ही व्यक्ति कर सकते हैं जो स्वच्छित हैं, स्वस्थचित हैं, जो पागल नहीं है। उन्हें जो संविदा वो कर रहे हैं, जो वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, उसे करने की उनकी पूरी क्या है, समझ है, वो समझ पा रहे हैं हम क्या कर रहे हैं, पागल नहीं है वो। ठीक है, अतः एक नाबालिग और पागल व्यक्ति द्वारा किया गया विनिमय अवैध होता है। अगर कोई नाबालिग बच्चा इस प्रकार से कोई संविदा करता है या कोई पागल व्यक्ति कोई संविदा करता है या दिवालिया व्यक्ति इस प्रकार की कोई संविदा करता है, तो वो क्या होगी, अवैध होगी, वो शून्यकरणीय घोषित कर दी जाएगी।
दूसरा है संपत्तियां। विनिमय के अंतरण सॉरी विनिमय के अंतर्गत अंतरित की जाने वाली दोनों संपत्तियां अस्तित्व में होनी चाहिए। देखो, जब हम कोई वस्तु का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वो क्या होनी चाहिए? उपस्थित होनी चाहिए, वर्तमान में होनी चाहिए। संभावनाओं का अंतरण या कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है। यदि अब बोलोगे सर संभावनाएं क्या होती हैं, अब से पहले वीडियो में काफी बार बता चुका हूं, अगर आप मेरे पुराने स्टूडेंट हैं तो आपको जानकारी होगी। संभावनाएं जो मुंगेरी लाल के सपने देखते हैं, ठीक है, उस प्रकार से। यदि दोनों संपत्तियां एक समान हो तो ऐसे संव्यवहार की रजिस्ट्री करना आवश्यक नहीं है, भले ही संपत्तियों का मूल्य भी क्यों ना हो, संपत्तियों का मूल्य भी क्यों ना हो। लेकिन यदि अंतरित की गई संपत्तियों में से एक चल है और दूसरी अचल तथा उसका प्रस्तावित मूल्य सौ रुपये है या इससे अधिक है तो संव्यवहार की रजिस्ट्री करना अनिवार्य है। ठीक है, आगे चलते हैं। पॉइंट नंबर है थ्री, स्वामित्व का पारस्परिक अंतरण। जब हम कोई संविदा करते हैं और संविदा हमारी सक्सेसफुल हो जाती है, सफल हो जाती है, तो हम उस वस्तु पर क्या दे देते हैं? अधिकार देते हैं। जब हम कोई वस्तु बेचते हैं और वो खरीद लेता है कोई सामने वाला पक्ष, तो उसको क्या दे देते हैं? उस पर पूरा पूरा अधिकार कि भाई अब तुम्हारी संपत्ति है, अब तुम इस पर कुछ भी करो, इसे किसी भी तरीके से जो तुम्हारा मन है इसे चलाइए। विनिमय के संव्यवहार के लिए आवश्यक है कि दूसरा पक्ष अपनी वस्तु के स्वामित्व को दूसरे पक्ष की वस्तु के स्वामित्व के बदले में सौंप दे। अतः विनिमय में स्वामित्व की बदला बदली एक दूसरे की एवज में होनी चाहिए। यानी कि इसमें क्या कहा गया है, जब हम कोई वस्तु खरीद लेते हैं, यानी कोई आप जो संविदा कर रहे हो विनिमय की, बदला बदली की जो तुम संविदा यानी कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, अगर ए अगर तुम्हें कोई वस्तु दे देता है तो आपका भी फर्ज बनता है आप ए को वो दूसरी वस्तु विनिमय के बदले में क्या करो, वापस कर दो। और उस पे जो आप वस्तु बी को दे रहे हो, ए इसमें बी का क्या हो जाएगा, पूर्ण स्वामित्व यानी अधिकार हो जाएगा। इसी प्रकार से बी जो ए को जो संपत्ति दे रहा है तो ए का क्या हो जाएगा, पूर्ण स्वामित्व यानी अधिकार हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित संव्यवहार अंतरण होने पर भी विनिमय के अंतर्गत नहीं आते हैं। देखो, कुछ संपत्तियां ऐसी होती हैं जिनका अंतरण तो होता है, देते तो हैं, लेकिन वो विनिमय के अंतर्गत नहीं आती हैं। जैसे पारिवारिक बंदोबस्त, जब हम कुछ संपत्ति अपने परिवार में ही वितरण वितरित करते हैं या बांटते हैं। दूसरा, केवल एक ही स्वामी द्वारा किया गया स्वामित्व का अंतरण। जब एक व्यक्ति तो कोई वस्तु दे देता है, दूसरा व्यक्ति उसको कोई वस्तु या संपत्ति नहीं देता है, तो वो भी क्या नहीं होगा, विनिमय नहीं होगा। स्वामित्व का अंतरण, स्वामित्व का क्या होना चाहिए, अंतरण होना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति स्वामित्व का यानी अधिकार का अंतरण नहीं कर रहा है तो वो विनिमय मान्य नहीं होगा। पति द्वारा पत्नी को किया गया जीवन हित का अंतरण विनिमय नहीं माना जाएगा। अगर कोई पति अपनी पत्नी को कोई संपत्ति देता है तो वो क्या नहीं होगा, विनिमय नहीं होगा। एकरूपता, अब तुम कहोगे सर पत्नी क्या पति को पैसे देगी, ये करेगी वो करेगी, इसके बहुत ज्यादा अपवाद और फैक्ट बन जाते हैं। तो ये अगर हम पूरा लॉ पढ़ते हैं तब हमें जाके समझ में आता है, लेकिन हमें अपना क्या करना है, अच्छे से पेपर करना है, तो उसके लिए यही है। इसके बहुत ज्यादा अपवाद और एग्जाम्पल हैं, पढ़ते रहेंगे समझते रहेंगे आगे जाके। पॉइंट नंबर फोर, एकरूपता। जिन संपत्तियों की बदला बदली की जाए वो एक रूप अर्थात एक समान होनी चाहिए। अतः संपत्ति के बदले में संपत्ति और मुद्रा का मुद्रा के बदले में किया गया अंतरण विनिमय कहलाता है। जैसा कि अब से पहले बता चुका हूं, धन का अंतरण धन से, संपत्ति का अंतरण संपत्ति से, अचल का अचल से, चल का चल से, इस प्रकार से अंतरण एकरूपता होनी चाहिए। हाँ, किसी कारण से अगर किसी के पास कुछ संपत्ति है, कुछ धन है, तो वो दे सकता है। बात करते हैं पॉइंट नंबर फाइव की। यदि सौ रुपये या इससे अधिक मूल्य की चल संपत्तियां का विनिमय करना हो तो उसका पंजीकरण पंजीकरण अनिवार्य है, किंतु सौ रुपये से कम मूल्य की चल संपत्तियों के लिए पंजीकरण आवश्यक नहीं है। जब हम किसी को अपनी संपत्ति देते हैं या किसी से संपत्ति लेते हैं बदले में, तो उनका क्या होना चाहिए, पंजीकरण होना चाहिए, यानी उनका लिखित दस्तावेज होना चाहिए। ऐसी वस्तुओं का विनिमय कब्जे के परिदान द्वारा पूरा किया जा सकता है। पॉइंट नंबर है हमारा सिक्स, विनिमय मूल्यहीन होना चाहिए।
विनिमय में वस्तु के स्वामित्व के बदले में मूल्य नहीं दिया जाता। देखो, अगर आप किसी को अपनी जमीन दे रहे हो और जमीन के बदले आपको कोई जमीन नहीं मिल रही है तो वो विनिमय नहीं होगा, वो हो जाएगी बिक्री। आपने जमीन दी, सामने वाले ने आपको पैसा दिया, वो क्या हो जाएगा? बिक्री। आपने अपना मकान दिया, दूसरे ने आपको अपना खाली प्लॉट दे दिया, वो हो गया विनिमय, यानी बदला बदली। बदले में मूल्य नहीं दिया जाता। यदि मूल्य दिया जाता है तो ऐसा संव्यवहार बिक्री हो जाता है, किंतु यदि मूल्य विनिमय को बराबर करने के लिए दिया गया है, ए अपने एक मकान का अंतरण ब को करता है और इसके प्रतिफल में ब ए को अपना घोड़ा और एक हजार रुपये देता है। यह संव्यवहार विनिमय है, क्योंकि धन के रूप में ब द्वारा दिया गया मूल्य विनिमय को करने के लिए करने के लिए दिया गया है। यहां पे ये दो बार हो गया, करने के लिए और लिए, सही है, ऐसे काट देंगे, अपने काट लेना वहां से, ठीक है। अभी जो हमने एग्जाम्पल पढ़ा ये वाला, यहां से ले लिए के एक बार काट देना, ये दो बार हो गया था। बी के पास क्या है, एक मकान है, मकान की कुछ कीमत मान लो आप दो हजार रुपये थी या तीन हजार रुपये मान लो, जो भी कुछ मान लो समझने के लिए दो हजार रुपये मान लो। ए का ये जो मकान था ये किसके पास चला गया, बी के पास चला गया, ठीक है। यहां से कट के किसके पास आ गया है, बी के पास मकान आ गया, ठीक है। ये बी के अंडर में हो गया, यहां से क्या हो गया, कट हो गया। अब बी ने क्या करा, एक हजार रुपए ए को दिए, लेकिन ये राशि क्या है, कम है, तो उसको पूरा करने के लिए एक घोड़ा और दे दिया, जो घोड़ा था एक हजार की कीमत का, ठीक है। तो इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, विनिमय हो जाएगा। ये एक हजार रुपये और घोड़ा किसके हो गए, एक हजार रुपये प्लस घोड़ा हो गए ए के, तो ये क्या है, आपस में विनिमय हो गया। अब बात आती है कि हमारी जो लॉ है ये कहती है कि अंतरण चल से चल का होगा, अचल से अचल का होगा। भाई यहां पे जो संपत्तियां हैं, जो घोड़ा है ये भी तो उसकी संपत्ति है, उन कंडीशनों में इस चीजों का अंतरण हो सकता है, ठीक है। ये क्या कहलाएगा, ये भी क्या होगा, विनिमय ही कहलाया जाएगा, बस शर्त ये कैसी संपत्ति है, दोनों चल हैं, ये भी चल है, ये भी चल है, लेकिन यहां पे बात आ रही है विनिमय की। उन परिस्थितियों में हो सकता है जिनमें कुछ समस्या या कुछ घटनाएं घटी हों, ठीक है।
आगे चलते हैं। एक हमसे जब प्रश्न था, हमसे पूछा गया था कि विनिमय सॉरी विक्रय तथा विनिमय में अंतर कीजिए, तो इसका भी हम देख लेते हैं अच्छे से। विक्रय तथा विनिमय में क्या अंतर है बताइए। ए विक्रय और बी विनिमय। नंबर वन, बिक्री, विक्रय की परिभाषा संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 54 में दी गई है। अब देखते हैं इसे, जबकि विनिमय की परिभाषा धारा 118 में दी गई है। दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। ये चौवन में दी गई है बिक्री और विनिमय 118 में दी गई है। सेक्शन को अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, विक्रय में वस्तु के बदले धन का प्रयोग होता है, यानी जब हम कोई वस्तु बेचते हैं तो जब हम धन की प्राप्ति करते हैं, जबकि विनिमय में वस्तु के बदले वस्तु का प्रयोग होता है, ठीक है। देखिए ये जो घोड़ा है ना, घोड़ा भी हमारे किस में आता है, संपत्ति में ही आता है, ठीक है। अब कंफ्यूज ना होना, तो यहां पे बोला था विनिमय में वस्तु के बदले वस्तु का ही प्रयोग होता है। तो मकान क्या है, एक वस्तु मान लो, तो घोड़ा क्या है, एक वस्तु। तीसरा, विक्रय में कीमत भुगतान का धन अथवा समरूपों के रूप में होता है, जबकि विनिमय के मामले में वार्टर के तरीके, बार्टर के तरीके द्वारा की जाती है। बार्टर का मतलब होता है एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का प्राप्त करना, अर्थात एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का आदान प्रदान होता है। बार्टर का मतलब होता है एक, एक वस्तु का आना दूसरी वस्तु का जाना, उसे कहते हैं बार्टर, आदान प्रदान। उम्मीद करता हूं यह क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, कमेंट करना, लाइक करना और दोस्तों को शेयर करना। आपने वीडियो को अंत तक देखा, मुझे अच्छे से सुना, उसके लिए धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।